आज के वीडियो में हम बात करेंगे UPL की जिनके प्रमोटर्स USA की कंपनी के साथ UPL के मरजर की option को explore कर रहे हैं तो इस टॉपिक को हम इस वीडियो में detail में discuss करेंगे और ये भी बात करेंगे कि क्या current price पे आपको UPL का share लेना चाहिए है और आगे बढ़ने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो please subscribe करके हमें motivate कीजिए तो सबसे पहले अगर बात की जाए company overview की तो Mumbai based UPL दुनिया की one of the largest agrochemical company है और इसका जो valuation यानि की market capitalization पचपन हजार करोड रुपे के आसपास है company industrial chemical, chemical intermediates और specialty chemical को produce करती है और इसके अलावा ये crop protection solutions भी offer करते हैं 2018 में UPL ने आरियस्ता Life Sciences को 4.2 billion US dollar में acquire किया था और इस deal के बाद ये one of the largest generic agrochemical firm बन गए थे दुनिया की और इस time पे अगर UPL की management की बात की जाए तो इनके chairman और founder है octogenarian यानि की 80-89 साल जिनकी age होती है उनको octogenarian बोला जाता है तो ये रजनीकांत देविदाश श्रॉफ है जो की company के chairman और founder है इन्होंने British plant में mercury salt को manufacture करके इस company को start किया था और जो इनके बड़े बेटे हैं Jay Shroff ये company के CEO है और इनके जो छोटे बेटे हैं Vikram Shroff वो आज की rate में company के board में एक members हैं और इसके अलावा company के अगर share holding pattern देखा जाए तो December 2021 के data के हिसाब से 28.2% की हिस्सेदारी इनके promoters के पास है और बागी का 71.76% हिस्सा public के पास है और अगर public में अगर top shareholder की बात की जाए तो LIC के पास 10.47% का हिस्सा है और JP Morgan Chase के पास 7.94% का हिस्सा है और अगर बात की जाए latest development की तो कुछ sources के हवाले से सुनने में आ रहा है कि जो UPL की founding Shroff family है ये अपने businesses और asset का fair distribution करना चाहते हैं अपने members में इसके लिए ये दो American firms के साथ कम से कम merger की option को explore कर रहे हैं और ये जो दो American companies हैं ये हैं CF Industries Holding और FMC Corp और CF Industries Holding की बात की जाए तो ये hydrogen और nitrogen products के leading manufacturer हैं हाला कि जब इन से पूछा गया तो इन्होंने बोला है कि बही कोई भी market speculation या rumor पर ये comment नहीं करते हैं और Philadelphia based FMC Corp की बात की जाए तो ये global agricultural sciences firm है जो की growers को help करती है food, fiber और fuel produce करने में इसके अलावा इनके crop protection solutions भी ये provide करती है और इन से भी जब पूछा गया इन्होंने भी बोला कि हम rumors पे कोई comment नहीं करते हैं इसके अलावा UPL ने भी अभी तक बोला है कि इनकी कोई बात नहीं चल रही है merger को ले करके आला कि ये जो दोनों American firms हैं ये अपने footprints को expand करना चाह रही है और तीनों ही companies यानि की UPL और इन दोनों firms का जो ESG है Environment, Social और Corporate Governance उस पे बहुत ज़्यदा focus है इसके अलावा इन तीनों ही companies का clean energy और sustainability oriented businesses processes पे भी focus है और जैसा कि Shroff family जो कि founding family है UPL की ये चाहते है कि अपने businesses और assets का बटवारा कर सके इसके चलते हैं काफी सारी options को consider कर रहे हैं बट इस time पे लग रहा है कि इनकी जो priority है वो merger इनको best option लग रही है उसमें क्योंकि ये इनको जो भी 28.2% का इनका stake है प्लस जो भी public shareholder का stake है उसके लिए best value दे सकता है merger और कुछ sources ने बताया है कि अगर अभी merger किया गया current stage पे तो ये लगभग company को 15% का premium दे सकता है जो कि लगभग 8.9 billion होता है यानि कि 55,000 करोड का जो इनका market capitalization है उसके उपर इनको 8,900 करोड रुपे का premium मिल सकता है जो कि इनको और इनके shareholder को फाइदा पुचाएगा और ऐसा भी सुनने में आ रहा है कि जो UPL है उन्होंने Evercore Group LLC जो कि investment bank है इनको hire किया है ताकि ये promoters को best option के बारे में सलह दे सकें इसके अलावा बता सकें कि अगर merger deal की जाती है तो उससे क्या इनके promoters और public shareholders को फाइदा होगा के नहीं होगा Similarly Goldman Sachs को hire किया गया है दोनों American firm के द्वारा ताकि वो इंडिया में जो merger और take over की option को explore कर सकें हाला कि Goldman Sachs ने भी इसके उपर कोई भी comment करने से अभी के लिए मना किया है और अगर ये merger हो जाता है तो जो shortlisted entity है यानि कि चाहे वो CF industries हो या FMC हो वो उमीद है कि majority stake own करेगी merged entity जो भी इससे निकल के आएगी और जो Shroff family है उसके पास minority stake रह जाएगा और ये अगर 63,000 करोड रुपे में deal होती है तो ये largest deal होगी agrochemical space में पूरे एशिया में और इसमें क्योंकि जादा तर जो shareholder है वो public shareholder है क्योंकि promoter के पास सिरफ 28% का हिस्सा है तो इसी वज़े से जो UPL के promoter से हैं वो buyback plan कर रहे हैं ताकि जब इनको merger का decision लेना हो तो इनके लिए थोड़ी असानी हो इनके पस ज़्यादा rights हो और इसी के चलते Thursday को UPL के board ने एक buyback proposal को भी approve किया है जिसमें की एक company का buyback करने वाले हैं और जो इनका stock है वो 3% बड़ा है buyback से हाला कि ये open market buyback है तो आप इसमें tender नहीं कर पाएंगे और इस topic पर मैंने एक specific video भी बनाया है आप उसे देखेंगे तो आप इस buyback को और detail में समझ पाएंगे और अब अगर बात की जाए कि क्या current price पे हमें UPL का share लेना चाहिए या नहीं तो सबसे पहले अगर हम past performance देखें तो पिछले तीन साल में उन्होंने 23% की return दी है पिछले एक साल में भी 16% के आसपास की return है हाला कि जो majority return है पिछले एक week में आई है 9% के आसपास और उसका reason है कि buyback के बाद इनके share में काफी positive momentum देखा गया है और 4th February को एक brokerage firm ने इनका target 901 रुपए दिया था और अगर हम ticker tape के predictive analysis को देखें तो वो इसका average target price 971 बताते हैं higher side पे 1160, lower side पे 734 तो जो कल की closing हुई है वो 714 के आसपास हुई है तो सिजाब से तो यह अपने lowest target price से भी नीचे पे available है तो valuation इसका बहुत ही attractive है इसके अलावा अगर हम इनके fundamental और peer analysis को देखें तो 55,000 करोड के आसपास का market capitalization है PE और PB ratio इनके जो competitor है जिसे bear crop science वगेरा उनके मुकाबले में इनका valuation काफी attractive लगता है return on equity काफी अच्छी है इसके अलावा company profitable है हाना कि debts company के उपर जादा है बट overall otherwise company के fundamentals अच्छे लगते हैं company का valuation काफी अच्छा है तो अगर आपको इस business में भरोसा है तो आप इसके share को current price पे या किसी भी गिरावट पे ले सकते हैं और अगर इनको अच्छा valuation मिलता है तो वो बाकी के share holder के लिए भी फायदे मंद हो सकता है अलाकि video close करने से पहले मैं हमेशा कितना disclaimer दूँगा कि जो भी views थे वो मेरे personal थे अगर आप UPL के share में invest करना चाहते हैं तो अपने financial advisor से बात कीजिए या अपनी further research कीजिए उसके बाद ही आप decision लीजिए Thanks so much for watching the video and God bless you all